IIT JEE mains और JEE Advanced mathematics की आपको सेंगेज बुक के थ्रू तैयारी करवाई जा रही है। ये बुक पांच किताबों का कलेक्शन है जो कि आपके 11th 12th mathematics के सिलेबस को कंप्लीटली कवर करते हैं और JEE Advanced level तक आपको प्रिपेयर करती है। Coordinate geometry, calculus, vectors in 3D, algebra and trigonometry, ये पांच सेक्शंस हैं और हम इसी मैनर में सारी किताबें पढ़ेंगे, हर एक चैप्टर पढ़ेंगे, हर एक कंसेप्ट पढ़ेंगे और प्रॉपरली उन कंसेप्ट्स को कंसोलिडेट करेंगे एग्जाम्पल्स और इलस्ट्रेशन से। एक्सरसाइजेज में हर वैरायटी के क्वेश्चन का एक्सपोजर लेंगे ताकि आपके सारे कंसेप्ट्स रिवाइज हो जाएं और फाइनली चैप्टर को कल्मिनेट करेंगे JEE Advanced के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस के साथ, यानी कि एक अच्छी मजबूत डिटेल्ड तैयारी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। हम कोई चार्जेस नहीं लेते, कोई हिडन कॉस्ट नहीं होती, आपको कोई सब्सक्रिप्शन नहीं खरीदना होता। We are an absolutely hundred percent free of cost quality online education platform from kindergarten to twelfth standard. आप हमारे नोट्स, पीडीएफ्स और ई बुक्स के लिए टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक गेट नोट्स पर क्लिक करना होगा। ellipse चैप्टर में हम जब बात कर रहे हैं किसकी, JEE Advanced के PYQs की, तो हम आज जिस कैटेगरी के क्वेश्चंस को केटर करेंगे वो है आपके मैट्रिक्स मैच टाइप। अगर मैं आपको याद दिलाऊं तो इस क्वेश्चन को हमने तीन से चार बार किया है, इसलिए क्योंकि सर्कल चैप्टर में जो इसका सेक्शन आया था वो हमने तब किया था, पैराबोला में जब आया था वो हमने तब किया था, ellipse का अभी करेंगे और हाइपरबोला का हम जब हाइपरबोला चैप्टर पढ़ेंगे तब करेंगे। मतलब इस क्वेश्चन का आधा पार्ट हम कर चुके हैं इन इन चैप्टर्स के दौरान रिस्पेक्टिवली। ये पार्ट तब करेंगे जब हाइपरबोला आएगा, आज सिर्फ हम इसका ellipse वाला पार्ट करेंगे। कोई कंफ्यूजन तो नहीं है भाई? I hope ये बात, ये डिस्कशन आपको याद है। ये JEE Advanced ने 2009 में जब इसे महज IIT-JEE के नाम से जाना जाता था और आपकी जो IIT-JEE mains है उसे तब AIEEE के नाम से जाना जाता था। इस सी पार्ट की अगर मैं बात करूं तो इस ellipse को लेकर हम बात करेंगे और चूंकि मैं आंसर जानता हूं तो मैं सीधे आपसे इस पार्ट की बात करूंगा कि इसका आंसर क्या होगा, क्योंकि सर्कल और पैराबोला हम कर चुके हैं तो इसका जो होगा वो आर पार्ट होगा, इसका आंसर जो होगा वो आर पार्ट होगा। तो इस आर वाले पार्ट को फिगर आउट करने की कोशिश करते हैं, ध्यान से देखना। Points of the conic having parametric representation, कैसा? इस तरीके से। सर ये पैरामीटर है और अगर आप कह रहे हो ellipse है तो ellipse को लेकर तो हमारा ओपिनियन अलग है, आप यहाँ पे कुछ और ओपिनियन क्यों दे रहे हो, मतलब आप कंफ्यूज क्यों कर रहे हो? मेरा यकीन करिए मैं आपको कंफ्यूज नहीं कर रहा हूँ। कैसे, गौर से सुनिए। एक्स क्या है सर? एक्स आपका लिखा हुआ है, गौर से देखिएगा, एक्स जो लिखा हुआ है वो है under root three times, under root three times कितना, one minus t square upon one plus t square. तो ये है one minus t square upon one plus t square. बिल्कुल सही बात कही आपने। और y क्या है भाई? Y को अगर आप गौर से देखें तो two t upon one plus t square. जब आप इसे देखें तो जिस दिन आप ट्रिगो पढ़ लेंगे ना, ट्रिगोमेट्री, आप कहोगे कि हाँ सर हमें भी क्लिक कर रहा है, है ना। मेरा महज इतना सा कहना है कि ट्रिगो आप पढ़ लें, आपको भी दिखेगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। बस y को वेरीफाई कर लेते हैं, two t upon one plus t square. मेरा महज आपसे इतना सा कहना है, गौर से सुनिएगा। अगर थोड़ी देर के लिए आप टी को मान लें टेन अल्फा क्योंकि टेन सारी वैल्यूज लेता है तो मैं यहाँ पर टी को ले लेता हूँ लेट्स से टेन अल्फा, अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग। क्यों? क्योंकि मुझे कुछ चमक रहा है, आपको भी चमकेगा, थोड़ा पेशेंस रखिए, जब आप ट्रिगो पढ़ लेंगे तब बेशक। तो अगर मैं एक्स की आपसे बात करूँ तो एक्स क्या दिख रहा है सर? एक्स को गौर से देखो आप, अंडर रूट थ्री टाइम्स, ध्यान से देखना, one minus t square upon one plus t square, यानी one minus tan square alpha upon one plus tan square alpha. क्या अभी कुछ दिखा आपको? अभी भी नहीं दिख रहा है तो और कोशिश करेंगे, ध्यान से देखिए। Y को देखो, y कितना दिख रहा है? टू टी, टू टी यानी two times tan alpha upon कितना, वन प्लस टेन स्क्वायर अल्फा। क्या कुछ आपको नजर आ रहा है जो मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ? आप याद करो साइन टू अल्फा और कॉस टू अल्फा के फॉर्मूले क्या होते हैं। अगर नहीं दिख रहे तो घबराओ मत, इसे और सिंप्लीफाई करो। कैसे करेंगे गौर से देखना। मैं इसे क्या लिखूंगा, ध्यान से नोटिस करो, one minus sine square alpha upon cos square alpha, one plus sine square alpha upon cos square alpha. गौर से देखना, मैं लिख ही देता हूँ ताकि मैं जब बोलूँगा तो आपको शायद समझ में ना आए चीज़ें, क्योंकि मैं जो दिमाग में सोच रहा हूँ वो बोल रहा हूँ तो वही एग्जैक्टली आप सोच रहे हो, इस बात की गारंटी शायद अभी नहीं दी जा सकती, क्योंकि maths में चीज़ें बहुत मुश्किल हैं एक्सप्लेन करना वर्बली, है ना। तो इसे मैं लिख रहा हूँ वन माइनस, वैसे फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए, पर चूंकि आपने भी ट्रिगो नहीं पढ़ा इसलिए मैं इसे थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर दे रहा हूँ आपके लिए। गौर से देखो, टेन स्क्वायर अल्फा को लिखते हैं sine square alpha upon cos square alpha, वो यहाँ मल्टीप्लाई होता है, तो ये कितना बनेगा सर? ये एक्स जो है आपका ये बनेगा under root three times cos square alpha minus sine square alpha. गौर से देखिएगा सर, डिनोमिनेटर में कॉस स्क्वायर अल्फा भी आएगा, बिल्कुल हम उस बारे में बात करेंगे, बट थोड़ा पेशेंस रखिए। टेन स्क्वायर अल्फा को लिखूंगा sine square alpha upon cos square alpha, वो कॉस स्क्वायर अल्फा यहाँ मल्टीप्लाई होगा तो कितना बनेगा सर? ये बनेगा cos square alpha plus sine square alpha. अब आप मेरी इस बात को मानिए, यहाँ भी कॉस स्क्वायर अल्फा डिनोमिनेटर में, यहाँ भी डिनोमिनेटर में, दोनों कैंसिल हो जाएंगे। क्या आपको ये फॉर्मूला याद आया अभी? Cos square alpha minus sine square alpha cos two alpha होता है और sine square alpha plus cos square alpha one, यानी x की जो वैल्यू यहाँ से आई वो कितनी आई सर? वो आती है under root three times cos two alpha. Did you all get my point? यही मैं आपसे कहना चाह रहा था कि ये कॉस टू अल्फा का टेन फॉर्म में फॉर्मूला है जिसे हम बहुत तादाद में, बहुत बहुत भारी मात्रा में यूज करेंगे, तो इसे याद रखिएगा। एनीवे हम इतनी प्रैक्टिस करेंगे कि आपको इवेंचुअली याद हो जाएगा। इस बारे में बात करते हैं, इसे भी सिंप्लीफाई कर दो सर, ठीक है कर लेते हैं। टेन अल्फा क्या होगा? Sine alpha upon cos alpha. तो मैं y को लिखने जा रहा हूँ, गौर से देखिएगा भाई, जब हम y को लिखेंगे तो y कितना होगा? टू तो ऑलरेडी है, टेन अल्फा को कितना लिखा? Sine alpha upon cos alpha. अच्छा, डिनोमिनेटर में क्या दिख रहा है सर? डिनोमिनेटर को भी गौर से देख लीजिए, वो है one upon tan square alpha, उसे मैं क्या लिखूंगा? Sine square alpha upon cos square alpha. तो cos square alpha plus sine square alpha upon cos square alpha. Do you all get that? तो ये कितना दिखेगा सर? ये दिखेगा sine square alpha plus cos square alpha upon, upon में कितना, cos square alpha. I hope this isn't confusing at all. Now what are we going to do next? अब जो अगला काम आप करेंगे, गौर से फरमाइए, देखिएगा जनाब, ये तो वन हो जा रहा है, कोई आपत्ति तो नहीं है। इसे थोड़ा घुमा फिरा कर ऊपर लेके गए तो y is equal to two times, गौर से देखिएगा, न्यूमरेटर में साइन अल्फा, डिनोमिनेटर में कॉस अल्फा, इसे तो वैसे ही रखता हूँ। और ये जो पार्ट है ये कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा cos square alpha upon sine square alpha plus cos square alpha one. क्या आप कुछ देख पाए सर? कॉस स्क्वायर अल्फा एक ये गया तो ये बचा y is equal to two sine alpha cos alpha, which is the formula of sine two alpha if you all are agreeing with that. और एक टू तो ऑलरेडी है, ये टू की वजह से टू है, कोई दिक्कत तो नहीं है। अच्छा एक बात बताओ, क्या यहाँ से कॉस टू अल्फा को मैं आप सभी लोगों की सहमति से x upon under root three लिख दूँ तो आपको कोई परेशानी तो नहीं? यहाँ से आप सभी लोगों की राजी मर्जी से, रजामंदी से अगर मैं साइन टू अल्फा को y अपॉन टू लिख दूँ तो आपको कोई आपत्ति तो नहीं? ऐसा क्यों किया? आपको याद है ना, कॉस और साइन में बात बनते ही हम आइडेंटिटी यूज करते हैं sine square alpha plus cos square alpha. Angle same है टू अल्फा टू अल्फा, तो आइडेंटिटी काम करेगी। तो सीधी सी बात है sir, sine square two alpha plus cos square two alpha will be equal to one, यानी कि x upon under root three का स्क्वायर, यानी कि x upon under root three का स्क्वायर यानी x square upon three plus, गौर से देखिएगा, y upon two, y upon two का स्क्वायर यानी कितना, y square by four is equal to one. And that clearly, that, that clearly, evidently, this is quite apparent to all of us that this represents an ellipse. Do you all get that? और एक और बात सर, इसमें मेजर एक्सिस आपका y axis होगा माइंड योर व्यूअर, क्योंकि फोर थ्री से बड़ा है। एसेंट्रिसिटी वगैरह सारी बातें आप कर सकते थे, बट महज आपसे ये पूछा जा रहा था कि ये जो कर्वेचर है, ये जो कंडीशन है कैसे रिप्रेजेंट करती है, तो इसमें इसके लिए आप आर ऑप्शन मार्क करेंगे। बाकी डिस्कशन चैप्टर्स के दौरान, ये दो का डिस्कशन हो चुका है, ये आज हमने किया, इसका डिस्कशन चैप्टर के दौरान, कोई आपत्ति तो नहीं। इस तरीके से आप ये सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे, है ना। एक और मैट्रिक्स मैच टाइप क्वेश्चन आपके सामने आता है कुछ इस तरीके से। इसमें भी I would like to sincerely apologise कि अगर मैं जाना चाहूँ तो इसकी डिटेल्स में जा सकता हूँ, पर ये डिफरेंशिएशन का क्वेश्चन है, तो जब डिफरेंशिएशन करेंगे तब, ये वैक्टर्स का क्वेश्चन है तो जब हम वैक्टर्स इन थ्री डी पढ़ेंगे तब, यकीन करिए मैं करवाऊंगा, ये हमने किया है। अगर मैंने आज कहा है तो जब ये चैप्टर्स पढ़ेंगे तब ये मैट्रिक्स मैच टाइप फिर से मैं शो करूंगा उस दिन। ऑफकोर्स अगर आज मैंने यहाँ पर क्या करवा दिया है आपको ellipse का क्वेश्चन, तो उस दिन मैं ellipse नहीं करवाऊंगा, उस दिन मैं कहूँगा किसी ऑप्शन कर चुके हैं, आपका डिफरेंशिएशन जब पढ़ेंगे तो हम ये पार्ट कर लेंगे, जब आप वैक्टर्स पढ़ेंगे तो ये कर लेंगे, और इसका डी पार्ट क्या है भाई, नंबर ऑफ पॉजिटिव सॉल्यूशन, तो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का एक क्वेश्चन है, ये तब करेंगे। तो आज हम इसका महज सी पार्ट करेंगे, कोई आपत्ति तो नहीं है, क्योंकि मैं समझाना भी चाहूँगा तो अभी समझा ज़रूर दूंगा, पर जो बातें हम अप्लाई करेंगे वो उन चैप्टर पर बेस्ड है जो अभी आपने फिलहाल नहीं पढ़ी है cengage के कॉन्टेक्स्ट। तो अभी हम इसे थोड़ा सा यू नो केयरफुली ही चलते हैं और बस इस वाले पार्ट पर बात करते हैं। पार्ट सी में क्या लिखा है गौर से सुनिएगा। If the normal from the point P H comma one.
On this ellipse is perpendicular to the line x plus y is equal to 8, then the value of h is। यकीन करिए एक अच्छा आसान और मजेदार क्वेश्चन है, बट करेंगे कैसे? अब पहले तो ellipse बताओ सर क्या है। ellipse है आपका, गौर से देखेगा, क्वेश्चन समझते हैं हम, पर पहले ellipse देखते हैं। X square upon six plus y square upon three is equal to one, ये आपका ellipse है। ओके, वी गेट दैट। एक पॉइंट है पी एच कॉमा वन। इस पॉइंट पी की खास बात क्या है आप ये बताओ। वो कह रहा है जो पी पॉइंट है सर आपका एच कॉमा वन, ये इस ellipse पर लाई कर रहा है। वो देखो ना क्या कह रहा है, the normal from the point P h comma one. तो पी जो पॉइंट है आपका एच कॉमा वन, वो कहाँ लाई कर रहा है भाई? वो लाई कर रहा है आपके ellipse पर। ठीक है सर, उससे क्या निकलेगा? मेरा यकीन करिए उससे बात बन जाएगी, उससे आप एच निकाल लोगे, उसने घुमा फिरा के ये बात कही है। क्यों? क्योंकि एच कॉमा वन जब इसमें पास करेंगे, क्योंकि ellipse पर लाई करता है तो एच मिल जाएगा। ठीक है, निकाल लेंगे वो। फिर वो क्या कह रहा है, is perpendicular to this line. करते हैं सर अभी बात, पहले एच कॉमा वन को थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, फिर ये परपेंडिकुलर वाली बात करेंगे, है ना। सुनना, मैं एच कॉमा वन यहाँ पास करता हूँ तो कितना हो जाएगा सर, ये होगा एच स्क्वायर बाई सिक्स और ये कितना one by three is equal to one. फिर एच स्क्वायर बाई सिक्स को यहीं रखा और वन बाई थ्री को वहाँ भेजा तो कितना हो जाएगा one minus one by three, तो कितना हो जाएगा टेक्निकली टू बाई थ्री। कोई आपत्ति तो नहीं है भाई। तो ये रहा sir two by three. Six को वहाँ भेजा तो सिक्स को जैसे ही यहाँ भेजा तो कितना हो जाएगा सर, ये हो जाएगा कुछ ऐसा। I think अब तो आप कह पा रहे हैं मैं क्या कहना चाह रहा हूँ भाई। अगर आप थ्री से सिक्स को कैंसिल करते हैं तो होता है टू, यानी कितना हो जा रहा है सर, ये हो जा रहा है आपका टेक्निकली टू स्क्वायर। तो एच स्क्वायर अगर टू स्क्वायर के इक्वल है तो एच क्या हो सकता है सर, एच प्लस माइनस टू दोनों हो सकता है। तो जो पी पॉइंट मिला मुझे वो टेक्निकली मुझे टू कॉमा वन भी मिल रहा है या फिर मुझे माइनस टू कॉमा वन भी मिल रहा है। ठीक है, एक बात कर लेते हैं और समझ लेते हैं, जो भी होना होगा देखा जाएगा सर, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब वो ये कहना चाह रहा है कि जो एच कॉमा वन है, यानी आप तो टू कॉमा वन ले लीजिए या माइनस टू कॉमा वन ले लीजिए, उस पर जो आपने ड्रॉ किया है नॉर्मल, ठीक है सर, वो नॉर्मल आपकी इस लाइन पर परपेंडिकुलर है। अब आप गौर से सिंपल सी एक बात सोच के बताओ, आप खुद इसको बहुत बहुत हल्के में निकाल लोगे, इसमें ज़्यादा कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। ये मान लो आपका एक ellipse है, बिल्कुल है सर, इस ellipse पर एक पॉइंट है, ellipse पर एक पॉइंट है, उस पॉइंट पर आपने ड्रॉ किया है नॉर्मल, उस पॉइंट पर आपने ड्रॉ किया है नॉर्मल। मेरा आपसे कहना है अगर उस पॉइंट पर आपने ड्रॉ किया है नॉर्मल तो क्या उस पॉइंट पर आप टेंजेंट बना सकते हैं? बिल्कुल बना सकते हैं। तो शैल आई से ये जो लाइन होगी जिसको मैं हटकर आपको दिखाना चाह रहा हूँ, ये लाइन इसकी टेंजेंट होगी। अब आप बात समझना, ये है नॉर्मल और अभी फिलहाल मैं मान लेता हूँ वो पॉइंट है टू कॉमा वन, है ना, वो पॉइंट है अगर टू कॉमा वन <coughs> तो उस ellipse पर टू कॉमा वन पर ड्रॉ की गई टेंजेंट की क्वेश्चन निकालना बहुत बड़ा काम है क्या? नहीं है, मेरा ऐसा मानना है। क्यों? क्योंकि sir t is equal to zero से आप निकाल सकते हो। अब आप सोचना ध्यान से, मुझे मुझे h की वैल्यू पूछी जा रही है उन हालातों में, सुनना minus two comma one, two comma one दोनों पर बात करेंगे। उन हालातों में जब आपकी उस पॉइंट पर ड्रॉ किया गया वो जो नॉर्मल है वो इस लाइन पर परपेंडिकुलर है। अगर ये नॉर्मल, ये नॉर्मल किसी एक लाइन पर परपेंडिकुलर है, अगर ये नॉर्मल मान लो एक ये लाइन है जिस पर ये परपेंडिकुलर है, है ना, तो क्या मैं ये नहीं कहूँगा कि सर ये लाइन और ये लाइन पैरेलल होगी? क्या आप मेरी बात से सहमत हैं? आई होप आप बात समझ पा रहे हो। तो मैं टेक्निकली टू कॉमा वन और माइनस टू कॉमा वन पर इस ellipse की टेंजेंट की इक्वेशन लिखता हूँ। तो टू कॉमा वन पे लिखा, तो आई होप आप t is equal to zero से लिखते हैं, तो एक्स एक्स वन, तो कितना हो जाएगा two x upon six plus y upon three is equal to one. क्या आप सब ये बात समझ पा रहे हो? सर इसे ज़रा थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। जैसे ही सिंप्लीफाई किया तो देखो क्या मिलेगा। आई थिंक अगर मैं इसे लिख लूँ टू वाई अपॉन सिक्स तो आपको कोई दिक्कत तो नहीं है भाई? आई होप आप ये बात समझ पाए। अब मैंने क्या किया, गौर से देखिएगा, अब मैंने ये सिक्स और सिक्स को वहाँ पहुँचा दिया। आई होप मैं सही कर रहा हूँ। मतलब इसको ऐसे करने के बजाय क्या मैं ऐसा लिखता तो चलता क्या आपको, क्योंकि देखो ना आप एक्स अपॉन सिक्स को भी तो आप एक्स अपॉन थ्री लिख लेते हैं, पता नहीं क्यों ऐसा ध्यान में नहीं आया, पर छोड़ो कोई बात नहीं। तो कितना आ रहा है sir, x plus y minus three is equal, है ना, x plus y is equal to, equal to he form में है तो बढ़िया। तो मेरे ख्याल से सर जब टू कॉमा वन पर ड्रॉ की गई टेंजेंट की आपने इक्वेशन निकाली तो उसकी स्लोप और इस लाइन की स्लोप सेम आ रही है, मतलब आपका टू कॉमा वन ही वो पॉइंट है। माइनस टू कॉमा वन क्यों नहीं है, आप निकाल लीजिए भाई। माइनस टू कॉमा वन पर अगर मैं टेंजेंट की इक्वेशन निकालता हूँ इस ellipse की तो कितना आ जाएगा minus two x upon six. I hope आपको नजर आ ही गया होगा। और कितना y upon three is equal to one. क्या आपको दिख रहा है जो मैं कहना चाह रहा हूँ? ये हो जाएगा माइनस एक्स अपॉन थ्री, तो टेक्निकली कितना होगा minus x plus y is equal to three. और ये लाइन और ये लाइन पैरेलल नहीं है, if you all can notice it very clearly, and in that case I would simply suggest you will go for two comma one. तो एच की जो वैल्यूज हमसे पूछी जा रही हैं वो टू और माइनस टू आ रही हैं, लेकिन हमारे लिए एक्सेप्टेबल वैल्यू क्या होगी, टू। तो आप क्या मार्क करेंगे, क्यू। क्या ये एक आसान सा, मज़ेदार सा, बेसिक सा, सिंपल सा, सॉर्टेड सा क्वेश्चन था जिसमें कोई बहुत डिफिकल्ट या टफ काम आपने नहीं किया। और अगर ये बात आप सभी को समझ आई तो क्या यहाँ से आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आए। इस क्वेश्चन में वो क्या लिखा है सर? सबसे पहली बात तो जे डबल ई एडवांस ने एकदम ताज़ा ताज़ा सा 2021 का एक क्वेश्चन है। आप खुद एहसास करेंगे कि अगर ये न्यूमेरिकल वैल्यू टाइप क्वेश्चन है तो कितनी आसानी से आप चीज़ें निकाल सकते हैं। पर सर बहुत अजीब नहीं लग रहा? आप यकीन करिए, step by step process follow करिए, एक एक स्टेप को पकड़िए, आप आराम से निकाल लेंगे। शुरू करते हैं। शुरू कैसे करना है सर, गौर से देखिए, एक ellipse है तो ellipse को मेरा ellipse को लेकर हमारा ओपिनियन तो यही है सर कि ellipse बना लो। तो ellipse के मेजर एक्सेस माइनर एक्सेस बना लेते हैं पहले, है ना, इस तरीके से आपके माइनर और मेजर ये दोनों एक्सेस बन गए। ellipse को भी बना लेते हैं सर, ellipse यहाँ कहीं होगा कुछ इस तरीके से, ये रहा मान लेते हैं क्या भाई, ये ऐसे उठ के सेलेक्ट क्यों नहीं हो रहा है, है ना, इसे मैं उठा के इस तरफ रख दूँ तो आपको कोई आपत्ति तो नहीं होगी भाई।
ये हमारा, मुझे ना थोड़ा सामने से ऐसा नहीं दिखता है, पर अगर चीज़ें ठीक बन जाए ना तो आपको दिखाना बड़ा आसान रहता है, आपको समझाना थोड़ा आसान रहता है। जितना प्रिसीजन के साथ हम बनाएं, आपको एग्जाम में इतनी सफाई नहीं करनी, इतनी कारीगरी मत दिखाइएगा। ये मैं इसलिए कर रहा हूँ ताकि आपको जब मैं ड्रॉ करूँ तो समझ आ जाए, आपके अच्छे बेटर एक्सप्लेनेशन के लिए, है ना। आपके पास वक्त नहीं है, आप फटाफट करेंगे, है ना, फटाफट खत्म करेंगे। सुनिएगा, एक ellipse है, स्टैंडर्ड ellipse, कहीं नहीं जा रहा है क्वेश्चन, है ना। स्टैंडर्ड ellipse मतलब क्या, ये रहा sir x square upon sixteen को क्या मैं फोर स्क्वायर लिख दूँ, और वाई स्क्वायर अपॉन नाइन को क्या मैं y square upon three is equal to one लिख दूँ, तो आपको चलेगा क्या? बहुत अच्छा चलेगा सर। और मुझे दिख रहा है कि ये जो पॉइंट हो गया फोर कॉमा ज़ीरो, मेजर एक्सेस आपका एक्स एक्सेस ही रहना तय है, माइनस फोर कॉमा ज़ीरो। ये रहा भाई आपका ज़ीरो कॉमा थ्री माइनर एक्सेस का एक एक्सट्रीम, और ये रहेगा ज़ीरो कॉमा माइनस थ्री, और ओरिजिन पर ये सेंटर्ड होगा, है ना। This will be centred at origin. यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। अब वो कहना क्या चाह रहा है इस पर बात करते हैं। Sir for any three distinct point P Q and Q dash on E, तो उसने क्या किया, उसने इस ellipse पर तीन पॉइंट लिए, कौन कौन से, P Q and Q dash, किस पर, इस ellipse पर, ठीक है। फिर क्या, आपके पास M एक पॉइंट है पी क्यू, M जो है वो मिड पॉइंट है आपका लाइन सेगमेंट पी क्यू का, सुनना है ना। इस तरीके से एक मिड पॉइंट है किसका, पी क्यू डैश का, है ना। और इस तरीके से be the mid point of the line segment join P and Q dash. बात करेंगे इस बारे में, मेरे ख्याल से ये एम के बजाय कुछ और होना चाहिए था क्योंकि नॉमेनक्लेचर का इशू आएगा, बात कर लेंगे, है ना, वो कुछ और ही है। पर पहले तो मैं ये बताना आपको चाह रहा हूँ कि पी, क्यू और क्यू डैश तीन पॉइंट्स हैं डिस्टिंक्ट, अलग अलग, है ना, ई पर। तो मैं तीन अलग अलग पॉइंट्स लेकर आपसे बात करना चाह रहा हूँ, गौर से देखना, बड़ी सिंपल सी बात है। अगर मैं यहाँ पर तीन डिस्टिंक्ट पॉइंट ले लेता हूँ तो तीन डिस्टिंक्ट पॉइंट हम ऑब्जर्व कर लेते हैं इस पर, कुछ भी। लेट्स से सर ये रहा आपका पी, है ना, मान लो ये रहा क्यू, और इससे मैं बना लेता हूँ क्यू डैश। आपको कोई परेशानी तो नहीं है इस बात से भाई, है ना। और अगर मैं इनको मिला दूँ तो शैल आई से मुझे एक ट्रायंगल मिलेगा। ऐसा क्यों कर रहे हो सर, थोड़ा सा पेशेंस रखिए, आपको बहुत मज़ेदार सी चीज़ नज़र आएगी, है ना। ये रहा आपका पी, क्यू और क्यू डैश, कोई दिक्कत तो नहीं है इस बात से, अभी तक तो नहीं होनी चाहिए, है ना। अब सुनना ध्यान से, उसने कुछ पॉइंट्स के बारे में आपसे डिस्कशन किया, किस किस के बारे में। एम जो था वो पी क्यू का मिड पॉइंट था, तो पी क्यू का एक मिड पॉइंट है, पी क्यू का एक एग्जैक्ट मिड पॉइंट है ना, तो मिड पॉइंट हम ढूंढ लेते हैं थोड़ा अप्रोक्सीमेशन से, मान लेते हैं यहाँ कहीं, और ये पॉइंट है आपका क्या, एम। आई होप आप समझ पा रहे हो। अब ये डिस्टेंस डिस्टेंस इक्वल होना तय है, बिल्कुल सही बात है सर। अभी क्या, उसने एक और बात कही आपसे, क्या, एम के बाद, है ना, एम जो है वो मिड पॉइंट है लाइन सेगमेंट जो पी और क्यू को ज्वाइन करती है। फिर उसने एम और लिया जो कि मेरे ख्याल से टाइपो है, यहाँ पर एम या एम डैश कुछ होना चाहिए था, बट ठीक है हम देख लेंगे। P Q dash be the mid point of the line segment joining P and Q dash, तो पी और क्यू डैश का भी एक मिड पॉइंट है, है ना, पी और क्यू डैश का भी एक मिड पॉइंट है, जिसे हम अभी फिलहाल कुछ भी एक नाम दे देंगे अपनी सहूलियत के अकॉर्डिंग। तो इनका भी एक मिड पॉइंट है जिसे हम ले लेंगे, जो भी वो क्वेश्चन में एक और वेरिएबल बच रहा होगा, एम डैश ही बच रहा होगा होपफुली, पर देख लेंगे, है ना। और क्या बोल रहा है वो, Then the maximum value, maximum possible value of the distance between M, जो कि पी क्यू का मिड पॉइंट है और ये एम डैश ही है, अगर आप इसे एम डैश मान लें, आई होप आप इस बात से परेशान नहीं हैं, अगर मैं इसे कह लूँ फिलहाल लेट्स से एम डैश, तो ये आपका ये मिड पॉइंट हुआ, ठीक है। क्या वो कह रहा है आपसे, सुनना ध्यान से, possible value of the distance between M and M dash as P Q and Q dash vary on E. अब सुनना ध्यान से, ये क्वेश्चन यहीं खत्म हो जाएगा अगर आप इस क्वेश्चन को ठीक से ऑब्जर्व कर लें। खैर काफ़ी हद तक आपके सामने आंसर लिखा हुआ है, मेरा यकीन करिए काफ़ी हद तक आपके सामने आंसर लिखा हुआ है, पर करेंगे कैसे, थॉट क्या होगा, आइडिया क्या होगा, सर इस बारे में बताओ। एक बात बताओ, सिंपल सी बात है, सोच के बोलना, समझ के बोलना, आप इसे कैसे निकालोगे? मेरा कहना है कि हम सिमिलैरिटी अप्लाई कर सकते हैं। तो सिमिलैरिटी कैसे, आप याद करो मिड पॉइंट अगर मैं लगाऊं और सिमिलैरिटी का कंसेप्ट लगाऊं तो क्या मैं दो ट्रायंगल सिमिलर नहीं पा रहा हूं? अब ध्यान से देखो, आपको बहुत आराम से दो सिमिलर से ट्रायंगल नजर आएंगे। कौन कौन से, गौर से देखो। आपको क्या मैक्सिमाइज करना है पहले तो उस पर बात करते हैं। आपको सर मैक्सिमम वैल्यू चाहिए एम और एम डैश की, किन कंस्ट्रेंट्स के दरमियान कि ये जो पी क्यू और क्यू डैश है घूमते चले जा रहे हैं, कहीं भी जा सकते हैं, हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो मुझे एम और एम डैश की वैल्यू मैक्सिमम चाहिए। अब आपको ये बात याद है कि अगर मैं इस बात को थोड़ा परे रख कर आपको सिमिलैरिटी वाला जो हिंट मैं देना चाह रहा था उस पर आपसे बात करूँ। जैसे मान लो ये एक ट्रायंगल है, माना ये एक ट्रायंगल है, है ना, इसमें आपके पास है लेट्स से पी क्यू और क्यू डैश, है ना। पी और क्यू का मिड पॉइंट हमने चुना जो कि लेट्स से क्या है एम, ना, ये मिड पॉइंट है तो ये डिस्टेंस इक्वल होंगी। और पी और क्यू डैश का भी लेट्स से हमने मिड पॉइंट चुना जो कि है लेट्स से एम डैश और जो कि ये और ये डिस्टेंस इक्वल होगी। क्या आप ये नहीं जानते हैं, क्या आप ये नहीं जानते हैं कि जो एम और एम डैश होगा, जो एम और एम डैश को ज्वाइन करने वाली लाइन होगी वो सर सबसे पहली बात तो इस आपकी थर्ड जो क्यू क्यू डैश है इसके पैरेलल होगी। आई होप आप ये बात जानते हैं बहुत अच्छे से। क्या आप मेरी इस बात से सहमत हैं? अब जब मुझसे कोई कहे, जब मुझसे कोई कहे कि आप एम एम डैश को मैक्सिमम बनाओ, जब मुझसे कोई लाइफ में कहे कि एम एम डैश को मैक्सिमम बनाओ, तो एम एम डैश की जो मैक्सिमम वैल्यू होगी, शलाई से आप सीधी सीधी सी बात जानते हो, आप सोचो ना, दिस अपॉन दिस प्रोपोर्शनैलिटी वाली थ्योरम सिमिलैरिटी में, this upon this will be equal to this upon this. अगर मैं सिमिलैरिटी वाला कंसेप्ट लगाऊं तो आप खुद प्रूव कर चुके हो बात है ना, मुझे मेरे ख्याल से प्रूव करने की जरूरत नहीं कि देखो सर ये एंगल, अगर मैं दो ट्रायंगल्स की बात करूं, कौन सा triangle P M M dash है ना, और मैं किसकी बात कर रहा हूँ, triangle P Q Q dash, चूंकि ये दोनों लाइंस पैरेलल हैं, हम जानते हैं मिड पॉइंट की वजह से, है ना, तो आपका ये एंगल और ये एंगल सेम होगा, आपका ये एंगल और ये एंगल सेम होगा, और ये तो कॉमन एंगल है ही, तो ये दोनों ट्रायंगल्स कैसे हैं, सिमिलर। और सिमिलर छोड़ो सर, मज़ेदार सी बात है कि एग्जैक्ट इसकी डबल ही है प्रोपोर्शन साइड वाइज अगर आप देखो तो। मतलब अगर कोई आपसे पूछे कि पी एम अपॉन इसके प्रोपोर्शनल करस्पॉन्डिंग साइड कौन सी है, पी क्यू, है ना, ये जो रेशो होगा, क्या ये पी एम डैश upon P Q dash, और क्या ये ratio M M dash upon Q Q dash, और ये सारा रेशो किसके इक्वल है सर? ये हाफ है ना, ये हाफ है, एग्जैक्ट मिड पॉइंट है। सो दिस अपॉन दिस क्या होगा, इसका ये डबल है तो ये टेक्निकली रेशो कितना होगा, वन बाई टू। इसका क्या मतलब सर? इसका मतलब अगर आप मुझसे कोई पूछ रहा है एम एम डैश की maximum value, M M dash की मैक्सिमम वैल्यू, तो शैल आई से आप खुद देखो, बहुत ध्यान से नोटिस करो, कैन आई से वो Q Q dash upon two. अगर मैं आपसे पूछूं एम एम डैश की वैल्यू, पहले तो मैक्सिमम छोड़ो, आप ये बताओ एम एम डैश क्या होगा सर? वो Q Q dash upon two के इक्वल होगा। अब अगर मैं एम एम डैश को मैक्सिमम करना चाह रहा हूँ तो Q Q dash upon two को मैक्सिमम करो। Sir Q Q dash upon two में टू तो फिक्स्ड है, तो क्यू क्यू डैश को मैक्सिमाइज करना है क्योंकि वो न्यूमरेटर में है। अगर ये फ्रैक्शन बड़ा बनाना है, डिनोमिनेटर फिक्स्ड है, तो मैक्सिमम बड़े से बड़ा कौन हो, क्यू क्यू डैश। अब क्यू क्यू डैश दो पॉइंट्स मुझे ellipse पर इस तरीके से चुनने हैं कि उसकी वैल्यू मैक्सिमम आए। एक बात बताओ, क्यू क्यू डैश सबसे ज़्यादा बड़ी वैल्यू कब देगा? आई होप आप नोटिस कर पा रहे हो कि सर जो आपने क्यू क्यू डैश बनाए हैं, इन्हें थोड़ी सी समझदारी से अगर आप यहाँ बनाते, अगर आप यहाँ ले लेते क्यू और यहाँ ले लेते क्यू डैश, तो क्या आपको क्यू क्यू डैश की मैक्सिमम वैल्यू नहीं मिलती? बिल्कुल मिलती। और वो मैक्सिमम वैल्यू क्या होती? आई थिंक फोर और फोर एट। तो क्यू क्यू डैश की जो मैक्सिमम वैल्यू होती, क्यू क्यू डैश की जो मैक्सिमम वैल्यू होती वो कितनी होती सर? वो हो जाती एट। और अगर ये मैक्सिमम वैल्यू होती एट तो मैं क्या कहता, एम एम डैश की जो मैक्सिमम वैल्यू होगी, एम एम डैश की जो मैक्सिमम वैल्यू होगी वो क्यू क्यू डैश की मैक्सिमम वैल्यू का हाफ है, तो एट का हाफ कितना है, फोर। और एट का हाफ जनाब अगर है फोर, एट का हाफ अगर है फोर, तो इस क्वेश्चन का आंसर आप क्या मार्क करेंगे, four. That's all, that's that's all what you can do in this question. इसके अलावा इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो आपको करना है जो आपको ना पता हो। क्या ये एक आसान सा, डायरेक्ट सा, सॉर्टेड सा क्वेश्चन समझ आया? चीज़ें बिल्कुल स्मूथ सी और चीज़ें बिल्कुल क्लियर सी चल रही हैं, है ना। ये आपकी जो हम तैयारी करवा रहे हैं भाई, आई होप आप जानते हो, हम सेंगेज बुक के थ्रू कर रहे हैं, है ना। जो सेंगेज आपकी मैथमेटिक्स की बुक है उसके थ्रू आपकी IIT-JEE Mains और JEE Advanced की हम तैयारी कर रहे हैं बहुत प्रॉपर्ली। मैं बस स्ट्रक्चर क्लियर कर देना चाह रहा हूँ in case if you are having any confusion. हम टेक्निकली इन दो एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, जो कि आपकी प्रीलिम्स जो होती है, जो आप पहले देते हैं वो होती है iit-JEE Mains. इसे अगर आप क्लियर करते हैं तो एन आई टीज़ में एडमिशन लेते हैं, और इसे जब आप क्लियर कर देते हैं तो आप JEE Advanced को लिखने योग्य हो जाते हैं, उसके लिए एलिजिबल हो जाते हैं। योग्य का मुझे नहीं पता, बट हाँ, और उससे अगर आप क्लियर कर देते हो तो आप आई आई टीज़ में एडमिशन लेते हैं। और इस एग्जाम के हम मैथमेटिक्स सब्जेक्ट की तैयारी कर रहे हैं, किसके थ्रू? सेंगेज के थ्रू, जो पांच किताबों का कलेक्शन है, जिसमें आपको मिलता है कोऑर्डिनेट, है ना, calculus, vectors in three D, algebra और ट्रिग्नोमेट्री। हम बहुत प्रॉपरली हर एक पार्ट कर रहे हैं, अगर आपको याद है तो, क्योंकि हम हर चैप्टर के सारे कंसेप्ट्स पढ़ते हैं पहले, फिर उनको एग्जाम्पल से कंसोलिडेट करते हैं, फिर हम एक्सरसाइजेस के क्वेश्चंस करते हैं जिसके थ्रू हर वैरायटी का एक्सपोजर लेते हैं, और फाइनली हम JEE Advanced के PYQs भी करते हैं जो एग्जैक्टली हम अभी फ़िलहाल इस दौरान दरमियान कर रहे हैं। और मुझे ये सिखाने, बताने या कहने की ज़रूरत नहीं है, सारी तैयारी आपकी फ्री ऑफ कॉस्ट ही हो रही है। हम कोई सब्सक्रिप्शन खरीदने को नहीं कह रहे, कोई भी चार्जेस नहीं है, कोई हिडन कॉस्ट नहीं है, है ना। We are a hundred percent free of cost quality online education platform. आप हमारे notes, P D Fs, e books के लिए भी टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको गेट नोट्स एक लिंक दिखाई देगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहाँ क्लिक करना होगा। इसके साथ साथ स्टूडेंट्स पूरा प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। उसी के साथ साथ हम ये चाहेंगे कि आप कोई क्वेरी हो तो कमेंट में लिख दें, वरना क्वेश्चंस प्रैक्टिस करें, नोट्स बनाते हुए वीडियोस मिस ना करें। डेली 9:30 पर ये वीडियोस रिलीज़ होते हैं आपके लिए। इसके साथ एक छोटी सी गुजारिश, इन्हें और स्टूडेंट्स से शेयर करिए, उन्हें भी बेनिफिट मिले इससे, ताकि वो इसे अवेल कर पाएँ। मेरा यकीन है आज के लिए इतना काफ़ी है। नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे हम और कई सारे PYQs JEE Advanced के साथ। तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना। Thank you so much.